दीन में हम लोग कुछ मामलात में कहते कि इसमें हद नहीं है और कि चीजों में जब वो चीज करते है तो इसमें हम लोग कहते कि बिदत है ये तो इसका काईदा क्या है कि हद नहीं है और ये बिदत है इसको फर्ख करते हैं मैं बहुत अच्छे से नहीं समझ सका लेकिन बिदाद से मुतालिक भाई का सवाल है देखिए भाई आप एक बात याद रखिये सुनिये अल्लाह के नभी स्वासलम की एक हडीस है इसको आप याद रखिये الله के नभी स्वासलम ने फर्माया कि मन अखदसा ओम्रिना हादा मालेस मिन्हो फहुआ रद्दून की जिसने दीन के अंदर किसी ऐसी चीज़ का इज़ाद किया जो दीन का हिस्सा नहीं था पहले अगर किसी नई चीज़ का इजाद किया तो वो बिदात है तो बिदात को परकने का आपके पास मेयार ये है जब कोई आदमी किसी चीज़ के बारे में एदावा करे कि ये दीन है ये अबादत है दीन का हिस्सा है तब आप उससे दलील पूछीए अगर उसके पास दलील नहीं है तो वो बिदात है दीन के बारे में बहुत सारे लोग आपको आके मिलेंगे और कहेंगे कि आप चैश्मा लगाते हो तो ये भी तो नया है तो ये विदात है भाई चैश्मा दीन नहीं है ये दुनियावी चीज़ है तो विदात का तालुक दीन के मुआमलात से है दीन के मुआमलात के सिलसिले म जब किसी नहीं चीज़ का इजाद किया जाए तो उसे कहा जाएगा कि यो बिधात है जी अहमद भाई अहमद वशीर भाई जी यो बिधात का डेफिनेशन तो समझ में आया लेकिन मैं जैसा कह universal कह रहा था कि कोई जुमाद से पहले हम ये कहते हैं कि मस्जिद में दाखिल हो तो कितनी भी नमाजे पढ़ सकते हैं दो दो रकात करके वही हम एद की नमाज में जाते हैं तो एद की नमाज से पहले हम कहते हैं कि कोई नमाज नहीं होती देखिए आप इसको मुक्तसर में और बहुत आसान जबान में ऐसे समझें कि अबादत असल में तौकीफी है तौकीफी का मतलब यह है कि जहां तक अजाज़त दी गई है वहां तक हम करेंगे और जहां पे अजाज़त नहीं है उसको नहीं करेंगे एद के बारे में सराहत के साथ हदीश में आया कि अल्लाह के नभी ने एद की नमाज से पहले कोई नमाज नहीं पढ़ी गोया कि ये बता दिया गया कि एद की नमाज से पहले नमाज नहीं है ये हदीश के अंदर है कि अल्लाह के नभी ने एद की नमाज से पहले और येद की नमाज के बाद कोई नमाज नहीं पढ़ी अब ये हमें बता दिया गया कि ये नमाज पढ़ने की जगे नहीं है ठीक है जुमा के पहले का जो मसला है जुमा के पहले अगर कोई आदमी नफिल पढ़ रहा है मुतलक नफिल तो देखिए मुतलक नफिल आप इसी भ आच अवकात ऐसे हैं जिनमें मुतलक नफिल पढ़ने से मना किया गया उसमें आप नफिल नहीं पढ़ सकते हैं उसके इलावा मुतलक नफिल की कोई पैद नहीं है आप जब चाहो मुतलक नफिल पढ़ सकते हो और जितनी रकाद चाहो पढ़ सकते हो जैसे अभी आप एशा क नमाज के बाद आप नफिली नमाज पढ़ना चाहते हैं, मुतलख नफिल, नफिल दो किसम की होती है, एक मुकयद, एक मुतलख, जैसे एशा की नमाज के बाद दो रकास सुनत रातिबा है, ये मुकयद नफिल है, उसके बाद आप नफिल पढ़ना चाहते हो, पूरी रात आ तो कोई खैद नहीं है क्यों इसलिए कि यहां पर नफिल मुतलख से आपको कभी भी मना नहीं किया गया है सेवाए चंद अवकात के तो इसलिए इस बुनियाद पर आपको अलमा बताते हैं कि जुमा की नमाज से पहले आप जितनी नमाजे पढ़ना चाहो नफिल मुतलख क्य